मेरे YouTube channel studyrunway में आपका फिर से स्वागत है। पिछले वीडियो में हमने दो रूट वर्ड्स पढ़े थे, specere एंड spek। Specere एक लेटिन रूट है और spek एक पाई रूट है, और जिनका इंग्लिश में मीनिंग निकलता है टू ऑब्जर्व, टू लुक, यानी किसी चीज़ को देखना। तो पिछले वीडियो में हमने करीब 12 से 15 वर्ड्स इन रूट वर्ड से पढ़े थे। आइए देखते हैं आगे कुछ और वर्ड्स हैं हमारे पास। First word is aspect, prefix आ लगा है, रूट इसमें वही स्पेशियर है। One of the ways to view something, to view something, यानी किसी चीज को देखने का आपका एक नजरिया है ना, आपका जो पक्ष होता है, आपका पहलू होता है। जब हम किसी चीज के किसी पक्ष पे देखते हैं, पहलू पे देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, इंस्पेक्ट। इंस्पेक्ट में आपका प्रीफिक्स इन लगा है, वही रूट है आपका specere। Specere means to look. Inspect to look into, इसका जो मीनिंग बनेगा टू लुक इनटू, यानी किसी चीज को ऑब्जर्व करना, यानी टू एग्जामिन, टू एग्जामिन यानी किसी चीज की जांच करना, है ना। इसी की नाउन फॉर्म है इंस्पेक्शन, किसी चीज की जांच करना, यानी एग्जामिनेशन, एग्जामिनेशन, ठीक है। और इसी से एक और वर्ड बना है नाउन वर्ड इंस्पेक्टर, जो किसी को एग्जामिन कर रहा, a person who examine someone और समथिंग, किसी चीज की जो जांच करता है उसको इंस्पेक्टर बोलते हैं। नेक्स्ट वर्ड देखिए, सस्पेक्ट। सस्पेक्ट में आपका प्रीफिक्स आया है एस यू, लेकिन इसको हम मानेंगे सु को एस यू बी, सब। सबका जो मीनिंग होता है वो होता है डाउन। तो स्पेशल इसमें लगा हुआ है स्पेक्ट, तो इसका जो लिटरल मीनिंग बनेगा वो बनेगा टू लुक डाउनवर्ड, यानी नीचे की तरफ देखना, यानी सस्पिशियन में, डाउट में, है ना, संदेह में किसी चीज को जब हम देखते हैं उसको बोलते हैं सस्पेक्ट। और इसी की एडजेक्टिव फॉर्म होती है सस्पेक्टेड। इसी से एक मिलता जुलता वर्ड और भी है आपका सस्पिशियन। सस्पिशियन, ठीक है, और इसी की एडजेक्टिव फॉर्म बन जाती है सस्पिशियस, यानी जिस पे डाउट होता है। सस्पिशियन यानी संदेह को बोलते हैं, डाउट को बोलते हैं। सस्पिशियस ऐसी चीज़ जिस पे हमें संदेह होता है, डाउट होता है। नेक्स्ट वर्ड देखिए, रेट्रोस्पेक्ट। रेट्रो प्रीफिक्स लगा है, रेट्रो का मीनिंग होता है बैक यानी पीछे की तरफ, और स्पेक्ट आपका specere, to look, to look back. इसका जो मीनिंग बनेगा to look back, look back on past events, यानी पास्ट में यानी भूतकाल में पीछे जो घटी हुई घटना है उसको हम जब देखते हैं, पीछे की तरफ जब हम देखते हैं उसको बोलते हैं हम रेट्रोस्पेक्ट। इसी की नाउन फॉर्म है रेट्रोस्पेक्शन, यानी जब हम पीछे घटी हुई घटनाओं को देखते हैं उनको बोलते हैं retrospection, to look back in past events. और इसी की एडजेक्टिव फॉर्म है रेट्रोस्पेक्टिव। नेक्स्ट वर्ड देखिए, next word is intro. Intro लगा है इसके साथ और वही आपका स्पेशियर है। इंट्रो कहते हैं in, inward plus to look, to look inward. इसका जो लिटरल मीनिंग होगा टू लुक इनवर्ड, यानी अंदर देखना, अंदर झांकना। टू लुक इनवर्ड, अपने अंदर झांकना, यानी आत्म अवलोकन करना, आत्म अवलोकन। हाँ, जब हम अपनी थॉट प्रोसेस को देखते हैं, अपने व्यूज़ को देखते हैं, हमारे अंदर क्या चीज़ है, रेट्रोस्पेक्शन उसको बोलते हैं। इसके लिए वर्ब है रेट्रोस्पेक्ट और इसी की नाउन फॉर्म है रेट्रोस्पेक्शन, आत्म अवलोकन। है, अपने आप को देखना, अपने व्यूज़ को देखना, अपने आइडियाज़ को देखना, अपने अंदर, अ, पैदा होने वाली फीलिंग्स होती हैं उनको देखना। और इसी की एडजेक्टिव फॉर्म है इंट्रोस्पेक्टिव। नेक्स्ट वर्ड देखिए, सरकमस्पेक्ट। प्रीफिक्स लगा है इसके साथ सरकम। सरकम का मीनिंग होता है अराउंड, और आप उसी के साथ स्पेशल रूट जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा मीनिंग, टू लुक अराउंड, यानी अपने चारों तरफ देखना। और जो अपने चारों तरफ देखता है वो होता है चौकन्ना व्यक्ति, यानी सावधान, है, जो सावधानी से चारों तरफ देखता है। इसी की नाउन फॉर्म है सरकमस्पेक्शन, यानी अपने चारों तरफ देखने की जो क्रिया है, एक्ट ऑफ लुकिंग अराउंड, अपने चारों तरफ, an act of looking around, है ना। इस प्रोसेस को बोलते हैं, इस क्रिया को बोलते हैं सरकमस्पेक्शन, यानी जो व्यक्ति सावधानी के साथ आगे बढ़ता है, है ना, उसको, उसके लिए जो नाउन फॉर्म है उस वो सरकमस्पेक्शन होती है। और इसी के साथ एडजेक्टिव है आपका सरकमस्पेक्टिव। सरकमस्पेक्टिव उस व्यक्ति के लिए यूज होता है जो सावधान होता है, जो चौकन्ना रहता है, जो सचेत रहता है, मेरे आसपास क्या घटनाएं घट रही हैं, है ना, उनके लिए वो सचेत रहता है। नेक्स्ट वर्ड देखिए, रेस्पेक्ट, बड़ा कॉमन वर्ड है, re plus specere, look again, meaning क्या होगा? To look again, to look again with honour, यानी सम्मान के साथ किसी को देखना, उसको बोलते हैं रेस्पेक्ट। ये वर्ब फॉर्म भी है और नाउन फॉर्म भी है, ठीक है। इसी से और वर्ड बनेंगे, जैसे रेस्पेक्टफुल हो गया आपका, रेस्पेक्टफुल हो गया, ठीक है, रेस्पेक्टेड हो गया, ये दोनों क्या है? एडजेक्टिव फॉर्म्स हैं, ठीक है। इसी का जैसे हम अपोजिट देखें तो डिस लगा देते हैं इससे पहले, नेगेटिव प्रीफिक्स, डिस रेस्पेक्टफुल हो गया, ठीक है। अब देखिए दूसरा वर्ड है रेस्पेक्टिवली, इसका थोड़ा सा मीनिंग अलग चेंज है। ये हम ऑर्डर को बोलते हैं, हैं, जो क्रम को बोलते हैं ऑर्डर, कोई सर्टेन ऑर्डर में कोई चीज़ होती है उसको बोलते हैं हम रेस्पेक्टिवली। ये एक एडवर्ब फॉर्म है। इस तरह से रूट वर्ड स्पेशियर से हमने कुछ वर्ड पढ़े, कुछ वर्ड्स हमने पिछली वीडियो में भी पढ़े थे। इन वर्ड्स को बार-बार लिखते रहिए, बार-बार इनको प्रोनाउंस करिए, ये वर्ड बड़ी आसानी से आपकी समझ में आ जाएंगे। अगले वीडियो में मैं फिर आपके सामने हाजिर होऊंगा कुछ अच्छे वर्ड्स लेके, कुछ इंटरेस्टिंग वर्ड्स लेके। तो जुड़े रहिए, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you, thank you for watching this video.